नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल एन ग्रुप में। बरसात के मौसम में हम अपनी बालों और स्किन का ध्यान तो बहुत अच्छे से रखते हैं कि कहीं हमारे स्किन और बालों में कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, पर जब बात पैरों की आती है तो हम उन्हें बिल्कुल अनदेखा करते हैं और यही कारण है कई बार बहुत ज़्यादा पानी में रहने से, नमी रहने से या ठीक ढंग से सफाई ना होने पाने के कारण हमारे पैरों में बारिश के मौसम में FUNGAL INFECTION जैसी समस्याएँ हो जाती हैं। इससे केवल आपकी स्किन ही ख़राब नहीं होती, पर कुछ लोगों के ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाने के कारण उनके पैरों के आसपास घाव हो जाते हैं। अगर आपको भी पैरों में FUNGAL INFECTION जैसी कुछ प्रॉब्लम है, आप भी इन प्रॉब्लम से परेशान हैं, तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ असरदार ऐसी होम रेमेडीज़ जो आपको FUNGAL INFECTION जैसी समस्या से राहत दिलाएगी। तो इसमें सबसे पहली चीज़ आती है जो कि आपके किचन में हमेशा अवेलेबल होती है, टर्मरिक। टर्मरिक हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसमें antibacterial, anti fungal, anti inflammation properties पाई जाती हैं। ये आपकी स्किन पे FUNGAL INFECTION, घाव या और भी कुछ भी प्रॉब्लम है, स्किन डिसऑर्डर है, उसको ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। आप इसके लिए हल्दी का पानी में अच्छे से पेस्ट बना लीजिए गाढ़ा गाढ़ा, और फिर उसको, उस पेस्ट को अपने अफेक्टेड एरिया पर बांध लीजिए। आपको बहुत ही जल्दी रिकवरी होगी, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। ये एक बहुत ही अच्छी अपनाई हुई रेमेडी है। अगली चीज़ जो ऐसे FUNGAL INFECTION या स्किन डिसऑर्डर जैसी समस्या के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है वो है नीम। नीम की लीव्स। इसमें आप सभी जानते हैं antibacterial, anti microbial, anti fungal, anti inflammation, antiseptic ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो आपके स्किन डिसऑर्डर को ख़त्म करती हैं। आप इसके लिए अपने अफेक्टेड एरिया को नीम के पानी से धोकर और उसमें पेस्ट बांध सकते हैं। इसके लिए आप नीम की कुछ पत्तियों को पानी में उबाल लीजिए और ये जब पानी ठंडा या हो जाए तो इसको अपने अफेक्टेड एरिया से अच्छे से वॉश कीजिए। जब ये अच्छे से वॉश हो जाए तो आप नीम की कुछ पत्तियाँ लेकर उसे क्रश कर लीजिए। आप मिक्सी में भी क्रश कर सकते हैं या फिर पेस्टल मोटर की हेल्प से भी उसे क्रश कर सकते हैं। फिर इस पेस्ट को आप अपने अफेक्टेड एरिया पर जहाँ भी आपकी FUNGAL INFECTION हुआ है वहाँ पर बांध लीजिए। इससे आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। अगली चीज़ जो आप इसके लिए कर सकते हैं वो है आप अपने अफेक्टेड एरिया को नींबू और सिरके से वॉश कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा काम करता है। नींबू में विटामिन सी पाया जाता है जो कि एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टी के लिए जाना जाता है। ये आपकी इन्फेक्शन को दूर करने में आपकी हेल्प करेगा।
आप नींबू को अकेले यूज़ ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि वो आपके एरिया में जलन मचा सकता है। तो आप इसे थोड़ा सा सिरके के साथ यूज़ कर सकते हैं, इसे अपनी वॉश करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ टिप्स जो आपकी इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मददगार साबित हो सकती हैं। अपने पैरों को नमी से बचाएं, अपने पैरों को हमेशा ड्राई रखने की कोशिश करें, उस पर अच्छे से प्रॉपर एयर लगने दें। एयर जो है बहुत अच्छा काम करती है इसको ठीक होने में। इसको ज़्यादा बांध कर ना रखें हमेशा। इसके अलावा इसे ड्राई रखने के लिए आप कुछ एंटी फंगल जो आपके डॉक्टर रिकमेंड करे उन पाउडर्स का भी यूज़ कर सकते हैं, ताकि आपके पैरों में नमी ज़्यादा ना हो। पर अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीवियर नहीं है तो आप होम रेमेडीज़ को ही अपनाएं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। आप हमेशा अच्छी और गुड क्वालिटी की सॉक्स का इस्तेमाल करें, पर जब आपको प्रॉब्लम है तो सॉक्स पहनने से बचें। किसी के भी साथ अपनी सॉक्स को शेयर ना करें। तो यही थी आज की वीडियो। आज की वीडियो में हमने बात करी FUNGAL INFECTION को ठीक करने के लिए कुछ असरदार होम रेमेडीज़ की, जैसे हल्दी, नीम, नींबू, सिरका। आप इन सभी होम रेमेडीज़ को यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर वो फिर भी नहीं ठीक होती हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, पर वे प्रॉब्लम काफ़ी हद तक इससे ठीक हो जाएंगी, ये मेरा बिलीव है। आशा करती हूँ मेरी आज की ये वीडियो आपके लिए थोड़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को प्लीज़ आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी हेल्थ से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।